दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आपका study for civil services में। दोस्तों SHANKAR IAS की Environment की जो हिंदी माध्यम की श्रृंखला हमने आरंभ की थी उस कड़ी में ये अगला वीडियो है और इस अगले वीडियो में हम मैंग्रोव वनस्पतियों पर चर्चा करेंगे। मैंग्रोव क्या होते हैं यह हम पीछे वाले वीडियो में ही देख चुके हैं, इसकी चर्चा हो चुकी है। यह कहाँ उगते हैं यह भी हमने देखा। जो उष्णकटिबंधीय और उपोष्णकटिबंधीय सागरीय क्षेत्र होते हैं वहाँ इनका विस्तार होता है। ये बात हम सुन भी चुके हैं और देख भी चुके हैं। अब इसके बाद इनके बारे में और जो विस्तृत जानकारी है उसको देखना बाकी है। तो आगे बढ़े इससे पहले कुछ आवश्यक सूचना हमारे कोर्सेज के बारे में, आइए पहले उसे देख लेते हैं, उसके बाद इन जलीय पारितंत्र की चीज़ों का अध्ययन करते हैं। दोस्तों हमारे पेड कोर्सेज अलग-अलग सिविल सेवा परीक्षाओं के लिए संचालित हो रहे हैं, जिसमें यूपीपीएससी, एमपीपीएससी और bpsc द्वारा कंडक्ट होने वाले एग्जाम्स हैं। संघ लोक सेवा आयोग की सिविल सेवा प्रारंभिक परीक्षा के लिए भी इसे लॉन्च किया गया है और ये सारे कोर्सेज टेलीग्राम के माध्यम से चलते हैं। अगर आप इन्हें ज्वाइन करना चाहते हैं और घर बैठे अपनी तैयारी को एक नया आयाम देना चाहते हैं तो नीचे दिए गए जो मोबाइल नंबर है उन पर संपर्क कर सकते हैं। दो मोबाइल नंबर आपको दिख रहे हैं, वहां पर आपकी जितनी भी जिज्ञासाएँ हैं उनका समाधान कर दिया जाएगा। फ्री स्टडी मटेरियल और वीडियो के नोटिफिकेशन के लिए आपके पास दो रास्ते हैं। एक तो यूट्यूब का चैनल है, यूट्यूब पर जितने भी चैनल हमारे चलते हैं वो सभी फ्री ऑफ कॉस्ट हैं, पूरी तरह से निःशुल्क हैं, उसका कोई भी चार्ज आपको नहीं देना है। वीडियोज़ जितने फ्री हैं उनका आनंद लीजिए। कोई भी वीडियो जो है वो पेड नहीं है, किसी भी वीडियो पर कोई चार्ज नहीं लगाया गया है, तो आप इसका पूरा लाभ ले सकते हैं। वीडियोस को देखिए, उसके बाद उससे नोट्स बनाइए, अच्छा लगे तो लाइक करिए, शेयर करिए। शेयर करने से वो दूसरों तक पहुंचेगा और दूसरों के लिए भी फायदेमंद होगा। और जो टेलीग्राम है, टेलीग्राम पर एक फ्री चैनल चलता है only UPPSC by study for civil services के नाम से, उसे आप ज्वाइन कर लीजिए। अगर आप वहाँ जुड़े रहेंगे तो आप हमसे हमेशा लिंक में रहेंगे, हमारे पास में रहेंगे। और पास में रहने का मतलब ये है कि सूचनाओं के पास में रहेंगे, क्योंकि हमारे चैनल के माध्यम से जो सूचनाएँ हैं वो आप तक पहुंचती रहेंगी, चाहे वो आयोग की परीक्षाओं से या आयोग के फैसलों से जुड़ी हुई सूचनाएँ हैं या चैनल पर कोई विशेष कार्यक्रम चल रहा है तो उससे संबंधित सूचनाएं हैं, वो सब आप तक पहुंचती रहेंगी और समय से मिलती रहेंगी। आप हमेशा अद्यतन रहेंगे, इसलिए उसे अवश्य ही ज्वाइन करिए। अब चलते हैं आगे। हमने देखा कि मैंग्रोव वहां उगते हैं जहां पर उष्ण और उपोष्ण कटिबंधीय पारितंत्र या जलवायु पाई जाती है। बहुत ज़्यादा ठंडी में इनका विकास नहीं हो सकता, इसीलिए ये शीत कटिबंधों में और शीतोष्ण कटिबंधों में नहीं पाए जाते। इसके अलावा समुद्र के तट का होना भी आवश्यक है और जो लवणीय जल होता है उसको झेलने की इनके अंदर क्षमता होती है और वहीं पर ये पाए जाते हैं। ये इनकी विशेषता है। अब देखिए, मैंग्रोव मूल रूप से स्थलीय पौधे होते हैं, ये बात भी हमने देखी है। खारे पानी के प्रति इनमें सहिष्णुता पाई जाती है, ये सह लेते हैं उसको, तो वह सहिष्णुता इनकी इस पारितंत्र में, इस जटिल पारितंत्र में जीने में सहयोग करती है। ये काफ़ी जटिल जड़ों वाले होते हैं, इनकी जड़ें बहुत उलझी हुई होती हैं और ये लवणीय जल को अवशोषित करते हैं और उसके बाद लवण को अलग कर देते हैं और जो ताज़ा जल होता है, ताज़ा पानी होता है, उसका सेवन कर लेते हैं। जो अतिरिक्त लवण इनके अंदर पहुंच भी जाता है उसको ये पत्तियों के माध्यम से उत्सर्जित कर देते हैं। इसी वजह से इनकी पत्तियां जो है वो मोटी होती हैं। और भी देख लीजिए, यह मूल रूप से सदाबहार पौधे होते हैं।
कहने का मतलब ये है कि ये हमेशा हरे भरे होते हैं, ये हमेशा सदाबहार वनस्पतियां होती हैं। आमतौर पर यह छायादार होते हैं। निचले तटीय क्षेत्रों में, कीचड़ वाले समतल में, डेल्टा में, ज्वार नदमुख में, खाड़ी में, अप्रवाही जल में और लैगून आदि में इनका जन्म होता है। लैगून में ये पैदा होते हैं। यहाँ आप इसे थोड़ा देख सकते हैं। मतलब इन क्षेत्रों में इनकी अवस्थिति पाई जाती है। ये कहाँ कहाँ मिलते हैं ये बताने का प्रयास किया जा रहा है। इन क्षेत्रों में जहाँ पर लवणीय जल का संक्रमण होता है ताजे जल में, वहां पर ये पाए जाते हैं। इससे पहले हमने एस्चुरी के बारे में देखा है। जो एस्चुरी होती है उसमें लवणीय जल का और जो नदी का ताज़ा जल है या मृदु जल है उसका मिश्रण होता है, और ऐसे मिश्रित, मिश्रित क्षेत्र में बहुत सारी जैव विविधता होती है, समृद्ध क्षेत्र होता है ये, तो वहाँ भी ये मैंग्रोव उत्पन्न होते हैं। और इन्हें उच्च सौर विकिरण की आवश्यकता होती है। खारे पानी से ये जो खारा जल होता है वहाँ से ये ताजे पानी को अवशोषित कर लेते हैं, और जो अतिरिक्त लवण इनके अंदर पहुंच भी जाता है उसको इनकी पत्तियां बाहर निकाल देती हैं। पत्तियां मोटी होती हैं, उसके बारे में भी आप देख लीजिए। और अवायवीय जो मिट्टी होती है, जहां पर अवायवीय मृदा पाई जाती है, वहां पर श्वसन करना बड़ा मुश्किल काम होता है। तो उससे निपटने के लिए ये क्या करते हैं, ये श्वसन सूल का निर्माण करते हैं। ये श्वसन सूल या श्वसन मूल होते हैं, जिन्हें कि यहाँ पे न्यूमेटोफोर्स कहते हैं। इनकी जो स्पेलिंग है उसको आप देख रहे हैं और इन्हें इंग्लिश में इस नाम से संबोधित किया जाता है। इनका जो नाम है वो है न्यूमेटाफोर्स। इन जड़ों को ये बाहर निकालते हैं, मतलब मिट्टी से और पानी से ऊपर ऐसे, मतलब ये जल है तो इसके ऊपर ऐसे जड़ों को निकाल दिए। अब ये बाहर निकली रहती हैं और ये बाहर निकलकर श्वसन करने का काम करती हैं, सांस लेती हैं और जो श्वसन करती हैं उसका उपयोग ये वृक्ष या पौधे करते हैं। और ये जड़ें कुछ और भी काम करती हैं, ये जो अवसाद होते हैं उन्हें अवरुद्ध करने का काम करती हैं। मतलब जो तलछट या गाद नदियों से होकर समुद्र में जाने वाला होता है उसको ये बीच में ही रोक लेते हैं, बीच में ये अवरोध बन जाते हैं। और इस प्रकार से यहाँ गाद वाले क्षेत्र का जमाव होता है, मतलब तलछट यहाँ जमा होने लगती है और यह जो अनेक जीव प्रजातियां हैं उनके लिए आवास उपलब्ध कराने का काम करती है। गाद को जमा होने की वजह से, मतलब गाद के जमा होने की वजह से यहाँ पर बहुत सारे जो जलीय जीव हैं या जितने भी स्थलीय जीव हैं जो यहाँ रहने के लिए उपयुक्त हैं वो अपना निवास बनाकर रहने लगते हैं। और यह गाद समुद्र तक नहीं पहुंच पाती, ये भी अच्छी बात है, ये बीच में ही उसको अवरुद्ध कर लेते हैं। तो ये जो श्वसन मूल होती है इसके दो काम होते हैं, एक तो ये श्वसन करती है पौधे के लिए और दूसरा ये तलछट के जमाव को रोक लेती है। पत्तियां मोटी होती हैं, क्यों मोटी होती हैं? क्योंकि ये नमक को स्रावित करने वाली ग्रंथियों को अपने अंदर धारण करती हैं। बीज पेड़ में ही उग जाते हैं, ये बात हमने पीछे देखी है। ये जरायुज होते हैं। जरायुज का मतलब क्या? सीधे बच्चों को जन्म देने वाला, अंडज नहीं होते या अंकुरण वाले बीज को ये जन्म नहीं देते। बीज अंदर ही पौधे के उग आते हैं, मतलब उनमें अंकुरण की क्रिया जो है वो संपन्न हो जाती है, उसके बाद तब ये नीचे पहुंचते हैं।
अगर ये सीधे सीधे बीजों को खारे पानी में गिरा देंगे तो एक तो हो सकता है कि बीज बह जाए, क्योंकि वहाँ नीचे जल है, स्थल तो है नहीं अन्य पौधों की तरह, या तो ये बह जाएँगे या फिर लवणीय जल में खराब हो जाएँगे, सड़ सकते हैं। इसलिए ये ऐसा काम नहीं करते, ये अपनी जनसंख्या को बनाए रखने के लिए और अनुकूलन की क्षमता को प्रदर्शित करने के लिए अपने बीजों का अनुकरण, जो अंकुरण है वो अपने अंदर ही कर लेते हैं। और जमीनी स्तर के ऊपर पौधे के मुख्य तने से निकलने वाली जो अपस्थानिक जड़ें होती हैं, अपस्थानिक ये जड़ों का एक प्रकार होता है, इस प्रकार की जो जड़ें इस पौधे की होती हैं, मतलब मैंग्रोव की होती हैं, उसे अवस्तंभ जड़ कहा जाता है। यहाँ पर अवस्तंभ जड़ की जो अवधारणा है वो असल में कुछ और नहीं है, ये अपस्थानिक जड़ें ही होती हैं जो कि जमीनी स्तर से ऊपर पौधे के मुख्य तने से निकलती हैं। मतलब जो ये मैंग्रोव होते हैं इनमें ऐसा नहीं है कि सिर्फ नीचे ही जड़ें ऐसे होती हैं, नीचे ही सिर्फ जड़ें नहीं पाई जाती, इसमें ऊपर से भी जड़ें निकलती हैं। जैसे मान लीजिए ये मैंग्रोव का तना है तो नीचे ही जड़ होनी चाहिए जैसे आम वृक्षों में होती है, लेकिन यहाँ की परिस्थितियाँ ठीक वैसी नहीं होती, इन्हें ज़्यादा पकड़ और ज़्यादा मजबूती की ज़रूरत होती है, तो ऐसे में ऊपर से भी जड़ें निकलती हैं इस प्रकार से, जहाँ से मन हुआ उधर से ही जड़ें निकलने लगी और ये सब नीचे जाकर जमीन में पकड़ बनाती है, मजबूती बनाती है, इसीलिए इनको इनको उजाड़ना बहुत मुश्किल होता है। तो इस प्रकार की जो जड़ें हैं इन्हें अवस्तंभ जड़ें कहा जाता है। ये सहारा देने के लिए होती हैं, ये इन्हें सहारा देकर मजबूत बनाती हैं। जितनी ज़्यादा सशक्त जड़ होगी उतना ही मजबूत वृक्ष होगा, ये बात आप जानते हैं। तो वही घटना इनके साथ भी होती है। अब सुंदरवन का जो मैंग्रोव है वो सबसे विशाल है, ये बात आपने देखी, यहाँ आप देख लीजिए। सुंदरवन का जो मैंग्रोव है वो सबसे ज़्यादा विशाल है, मतलब बड़ा है पूरी दुनिया में, और दुनिया के ज्वारीय मैंग्रोवों का यह एकल खंड के रूप में देखा जाता है। और यह जो सुंदरवन का मैंग्रोव है, खास बात क्या है कि यहाँ रॉयल बंगाल टाइगर का घर है और मगरमच्छ भी पाए जाते हैं। तो कीचड़ होगा तो मगरमच्छ तो मिलेंगे ही, कीचड़ वाला क्षेत्र में मगरमच्छ आसानी से रह लेते हैं। कीचड़ में उन्हें लोटने में और सोने में बड़ा आनंद आता है। धूप होनी चाहिए और कीचड़ होना चाहिए, दोनों चीज़ अगर होगी तो मगरमच्छ वहाँ रहना चाहेगा, ये एक अच्छी बात है। और वहीं पर ये अंडे देते हैं, अपने अंडों को ये कीचड़ में छोड़ देते हैं, बच्चे निकलते हैं, फिर बच्चे पानी में चले जाते हैं अपनी माँ के पास। तो इस प्रकार की चीज़ें होती हैं। फिलहाल मगरमच्छों के लिए भी अनुकूल दशाएं पाई जाती हैं और जो रॉयल बंगाल टाइगर है आश्चर्यजनक रूप से वो भी यहाँ पर पाया जाता है। ये दुनिया के पहले ऐसे मैंग्रोव हैं जहाँ पर टाइगर पाया जाता है, यानी बाघ पाया जाता है, और कोई भी मैंग्रोव क्षेत्र ऐसा नहीं है जहाँ बाघ मिलता है। ये बड़ी बात है। और इसके अलावा भितरकनिका के मैंग्रोव की आप चर्चा कर लीजिए जो कि दूसरे नंबर पर है, मतलब पूरे भारतीय उपमहाद्वीप में ये दूसरा सबसे बड़ा मैंग्रोव क्षेत्र है। और ये है कहाँ पर? तो ये उड़ीसा में है। भितरकनिका का जो मैंग्रोव है वो उड़ीसा में है, इसकी अवस्थिति हमने देखी है।
हमने चिल्का को देखा है और भितरकनिका को देखा है। अब देख लीजिए इसके बारे में कुछ और। विशिष्ट मैंग्रोव प्रजातियों की उच्च सांद्रता और उच्च अनुवांशिक विविधता वाला ये क्षेत्र है। मतलब यहाँ पर जो मैंग्रोव प्रजाति की वनस्पतियां हैं उनकी काफ़ी सघन सांद्रता पाई जाती है और साथ में जो आनुवांशिक विविधता उनके अंदर है वह भी काफ़ी ज़्यादा मात्रा में हमें भितरकनिका से प्राप्त होती है। तो दोनों ही जो मैंग्रोव क्षेत्र हमारे देश के प्रमुख रूप से हैं वो यहाँ पर दिए हुए हैं और दोनों की अपनी अपनी क्वालिटीज़ हैं, यानी विशेषताएं हैं। और एक बात यहाँ ध्यान देने योग्य और है कि जो वन स्थिति रिपोर्ट है, चूंकि मैंग्रोव भी क्या है, ये वन्य क्षेत्र ही है, हालांकि ये जलीय पारितंत्र का हिस्सा है लेकिन फिर भी वन में ही आते हैं क्योंकि यहाँ वनस्पतियाँ उगती हैं। ये मैंग्रोव क्या है, ये वनस्पतियाँ ही हैं। तो 2017 की जो वन स्थिति रिपोर्ट थी, फॉरेस्ट रिपोर्ट थी, उसमें जो डाटा आया था और 2019 में जो सबसे लेटेस्ट वाली वन स्थिति रिपोर्ट आई है, दोनों के मैंग्रोव कवर की अगर तुलना करें, अपने देश में जो मैंग्रोव आच्छादित क्षेत्र है उसकी अगर कंपैरिजन करें, यहाँ पे तुलना करें, तो 2019 में हम देखते हैं कि मैंग्रोव का क्षेत्रफल बढ़ा है, मैंग्रोव में वृद्धि हुई है और ये खुशी की बात है। हालांकि बहुत नाम मात्र की वृद्धि दर्ज हुई है, बहुत ज़्यादा नहीं है, लेकिन मैंग्रोवों का जितना अनुपात है उसके हिसाब से ये खुशी की बात है, क्योंकि अब तक हम इन पर विनाश का संकट ही मंडराता हुआ देख रहे थे, लेकिन अभी इनका जो संरक्षण का प्रयास हुआ है वो कुछ मायनों में सार्थक भी है। आगे चलते हैं और देखते हैं कि मैंग्रोवों की क्या भूमिका है हमारे जीवन में, ये किस प्रकार से हमारा सहयोग करते हैं। हमने ये तो सुन लिया कि ये बड़े फायदेमंद होते हैं, लेकिन फायदेमंद कैसे हैं? तो देखिए, मैंग्रोव की भूमिका हमारे पारिस्थितिकी तंत्र या हमारे लिए क्या हो सकती है। इनकी जो जड़ें, अब इनकी कई प्रकार की जड़ें होती हैं, ये आप देख ही चुके हैं। कुछ तो न्यूमेटाफोर्स होते हैं जो कि बाहर निकलकर सांस लेते हैं, कुछ स्थायी जड़ें होती हैं और कुछ जो है वो अवस्तंभ जड़ें होती हैं जो कि ऊपर से निकल जाती हैं तने में। तो इस प्रकार की जो जड़ें हैं ये पानी के प्रवाह को रोकने का काम करती हैं। मतलब इनका जो जड़ तंत्र है वो बड़ा ही जटिल होता है। कहने का मतलब ये है कि मृदा के अंदर तो इनकी पकड़ होती ही है और इसके तने में ऊपर से भी बहुत सारी जड़ें ऐसे ऐसे निकल जाती हैं और बहुत सी जड़ें ऐसी होती हैं जो बीच में से ऐसे तलवार की तरह बाहर आ जाती हैं। तो ये सब जो जड़ तंत्र है ये काफ़ी जटिल हो जाता है और ये कुल मिलाकर उलझाव उत्पन्न करता है, जाल जैसा बना देता है, जिसमें कि अवसाद का जमाव होने लगता है। जो तलछट है वो यहाँ जमा होने लगती है और ऐसी परिस्थितियाँ उत्पन्न होने लगती हैं जो कि मछलियों के प्रजनन के लिए काफ़ी उपयुक्त होती हैं। मछलियों को एक प्रजनन का मैदान मिल जाता है जहाँ पर जल का जो प्रवाह है वो काफ़ी शांत है और यहाँ पर उनके प्रजनन के लिए अनुकूल दशाएं पाई जाती हैं। और जितने भी समुद्री यहाँ पर रहने वाले जीव हैं वो स्थायी रूप से इस क्षेत्र में टिकना पसंद करते हैं। ये हमने देखा और इससे पहले हमने घड़ियाल की बात देखी ही थी। ये तो एक बात हुई, मतलब इनके जड़ों का जो तंत्र था उस पर चर्चा हुई। इसके अलावा जो इनकी सघनता होती है और इनकी जो दृढ़ता और जटिलता होती है वह हमें सुनामी और इस तरह के जो तटीय तूफान है, इसके अलावा बाढ़ है वाली जो कंडीशन होती है उससे रक्षा प्राप्त होती है हमें।
मतलब मैंग्रोव वनस्पतियाँ हमारी सुरक्षा करती हैं। कैसे? तो सुनामी से करती हैं, तूफान से करती हैं और तटीय जो बाढ़ की आशंकाएँ होती हैं उससे भी हमें बचाती हैं। सुनामी की लहरों को ये रोकने की क्षमता रखती हैं। हालाँकि जब सुनामी का वेग बहुत ज़्यादा प्रबल होगा तो मैंग्रोव की भी जो बाढ़ है वो उसे रोक नहीं पाएगी। सुनामी लहरों की तीव्रता और जो ऊंचाई है वो काफ़ी ज़्यादा होती है, विनाशकारी होती है। लेकिन हाँ, मैंग्रोव इसमें पूरी तरह से नष्ट नहीं हो जाते, उन्हें तब भी जो सुनामी की लहरें हैं वो हिला तो देती हैं लेकिन नष्ट नहीं कर पाती। और जो तटवर्ती क्षेत्र होते हैं उनमें अपेक्षाकृत कम नुकसान होता है और जो छोटे मोटे तूफान होते हैं उनको तो मैंग्रोव ऐसे ही झेल जाते हैं। इनका जड़ तंत्र काफ़ी जटिल होता है, उलझाव होता है, इसमें आसानी से घुसा नहीं जा सकता अंदर, जटिलता होती है। अब थोड़ी मीथेन गैस के साथ ये वायुमंडल में वापस ऑक्सीजन छोड़ने का भी काम करते हैं। मतलब ये मीथेन गैस का, का भी उत्सर्जन करते हैं और अन्य वनस्पतियों की तरह यह ऑक्सीजन भी छोड़ते हैं। जैसे और वनस्पतियां कार्बन डाइऑक्साइड को ग्रहण करती हैं और ऑक्सीजन का उत्सर्जन करती हैं, वही काम ये भी करते हैं, लेकिन उस, उसके साथ साथ ये मीथेन का भी उत्सर्जन करते हैं। ऐसा क्यों? क्यों ये मीथेन का उत्सर्जन करते हैं? तो इसके पीछे यहाँ की जो दलदली संरचना है वो जिम्मेदार होती है। जहाँ दलदल या कीचड़ होता है वहाँ मीथेन गैस का उत्सर्जन होता है और वही काम ये वनस्पतियाँ करती हैं। तो इस तरीके से हमने मैंग्रोव की जो उपयोगिता थी उसको देखा। मैंग्रोव हमारे लिए बहुउद्देशीय है, काफ़ी उपयोगी है। और मैंग्रोव की जो संपूर्ण संरचना होती है वो काफ़ी जटिल होती है और यह इन्हें विषम परिस्थितियों में रहने के लिए अनुकूल बनाती है। एक खास बात यह भी है कि मैंग्रोव के जंगलों की जो पारिस्थितिकी उत्पादकता होती है, पारिस्थितिकी उत्पादकता का मतलब क्या? कार्बनिक पदार्थों के उत्पादन की जो दर होती है वो घास के पारितंत्र और समुद्री पारितंत्र से कहीं ज़्यादा होती है। मतलब दोनों से इनकी उत्पादकता ज़्यादा है। जबकि आप देखते हैं कि जो घास का पारितंत्र है और जो समुद्र का पारितंत्र है वो कितना फैला हुआ है, ज़्यादा क्षेत्रफल में विस्तृत है, उसकी तुलना में मैंग्रोव क्षेत्र बहुत सीमित है, लेकिन उत्पादकता के मामले में ये आगे है। इस दृष्टि से काफ़ी महत्वपूर्ण है। अब जो मैंग्रोव के जंगल होते हैं वो आप जानते हैं एस्चुरी के साथ साथ डेल्टाई क्षेत्रों में भी पैदा होते हैं। जैसे सुंदरवन का डेल्टा आप जानते हैं, गंगा ब्रह्मपुत्र का जो डेल्टाई क्षेत्र है, इसके अलावा महानदी का डेल्टा, इस तरह के तरीके के जो क्षेत्र हैं वहां पर इनका जन्म होता है। मतलब ये एस्चुरी में भी पैदा हो सकते हैं और जो डेल्टाई क्षेत्र होते हैं वहां भी इनका जन्म होता है। जैसे ओडिशा का भितरकनिका मैंग्रोव है, ये काफ़ी विस्तृत है, और सुंदरवन के मैंग्रोव की चर्चा आप देख ही चुके हैं। इन दोनों के अलावा कृष्णा गोदावरी गोदावरी का जो डेल्टाई क्षेत्र है वो भी इसमें शामिल है। कृष्णा और गोदावरी दोनों नदियां हैं और इनका जो डेल्टाई क्षेत्र है वहां भी मैंग्रोव की वनस्पतियां उगती हैं। इसके अतिरिक्त ये सब पूर्वी तट की बात हो रही है। भारत के नक्शे में दो तरह के घाट होते हैं जो प्रायद्वीपीय क्षेत्र है, एक पूर्वी घाट होता है इधर वाला और इधर वाला पश्चिमी घाट होता है। तो अभी हम बात कर रहे हैं जो पूर्वी छोर है, यानी बंगाल की खाड़ी से हमारा संपर्क हो रहा है। जो समुद्री एरिया यहाँ पर टच कर रहा है, स्पर्श कर रहा है, वो बंगाल की खाड़ी का है, बे ऑफ बंगाल, तो उसकी चर्चा हो रही है। तो यहाँ पर कृष्णा गोदावरी डेल्टाई क्षेत्र और कावेरी का जो डेल्टाई क्षेत्र है वो इस इसमें मतलब वनस्पतियों के क्षेत्र में शामिल है।
मतलब इन वनस्पतियों की जो तादाद है वो यहाँ पर पाई जाती है। अब अगर पश्चिमी तट की ओर चलें तो वहाँ पर केरल है, केरल में इनका जो बहुतायत है वो मिलता है, मतलब इनकी अवस्थिति पाई जाती है। इसके अलावा गोवा, कर्नाटक, महाराष्ट्र, ये सब पश्चिमी तट की बात हो रही है। और गुजरात के तो जो तटवर्ती क्षेत्र हैं वहाँ पर मैंग्रोव के वनों का विस्तार मिलता है। और एस्चुरी क्षेत्र में जितने भी पौधे पाए जाते हैं मैक्सिमम, अब हम ये नहीं कहेंगे कि सब जितने संपूर्ण होते हैं सबकी बात की जाए, संपूर्ण वनस्पतियां तो नहीं, लेकिन अधिकांश जो पौधे होते हैं वो मैंग्रोव होते हैं एस्चुरी में पाए जाने वाले। और जितने भी लाभ एस्चुरी क्षेत्र में हमें वनस्पतियों से प्राप्त होते हैं वो सब मैंग्रोव से प्राप्त होने वाले ही लाभ हैं, वो कुछ मैंग्रोव से अलग नहीं है। ऐसा नहीं कि वो एस्चुरी दे देती है, असल में वो मैंग्रोव वनस्पतियों के ही लाभ हैं। अब मैंग्रोव से हमें मिलता क्या है? सवाल ये है कि मैंग्रोव की इतनी तारीफ हो रही है तो ये हमें देते क्या है असल में? तो देते बहुत कुछ है, और जब देते बहुत कुछ है तो इसी लालच में मनुष्य इनका विनाश कर रहा है। सबसे बड़ी बात तो इससे लकड़ियां प्राप्त होती हैं और ये टिकाऊ लकड़ियां होती हैं। इसके अलावा औषधीय पौधे प्राप्त होते हैं, खाने योग्य वस्तुएं प्राप्त होती हैं, और इसी लालच में और ईंधन के लिए, ईंधन के या जलावन के तौर पर लोग इनका विनाश कर देते हैं। जो समुद्री तूफान होते हैं, अब समुद्री तूफान में सुनामी या हरिकेन जैसे जो तूफान होते हैं उससे ये रोकने का मतलब उसे उसकी तीव्रता को घटाने का काम करते हैं। ये बीच में बाढ़ की तरह खड़े हो जाते हैं, एक प्राकृतिक रक्षक ये होते हैं। जो मैंग्रोव के वन होते हैं ये प्राकृतिक रक्षक का काम करते हैं। और जो तटवर्ती क्षेत्र में मृदा अपरदन बहुत तेजी से होता है, स्थल खंड की मिट्टी बहकर समुद्र में चली जाती है नदियों के सहारे, तो उस अपरदन को ये रोकने का काम करते हैं। हमने देखा कि इनका जो जड़ तंत्र होता है वो काफ़ी जटिल होता है, तो जड़ें जो अवसाद होते हैं उन्हें जमा करके रोक लेती हैं, वहाँ अवरुद्ध कर लेती है, आगे नहीं जाने देती। तो इस प्रकार से जो अपरदन है वो रुक जाता है। ये बड़ी बात है, मृदा अपरदन एक गंभीर समस्या है, तो उसमें ये सहयोग करते हैं, मतलब उसे रोकने में सहयोग करते हैं। अब इनका जो पैदावार है, इनकी जो उपस्थिति है वो ठंडे क्षेत्रों में नहीं हो सकती, ठंडे जल में ये अपने आप को ढाल नहीं पाते, अनुकूलित नहीं कर पाते। इनके लिए गर्म और उष्ण जो क्षेत्र है वही आवश्यक है। तटवर्ती क्षेत्र होना चाहिए और उष्णकटिबंधीय जो जलवायु है वो यहाँ पर होनी चाहिए। अब इन पर खतरा कौन सा है? तो प्राकृतिक खतरे तो बहुत कम है, लेकिन जो मानवीय गतिविधियां हैं वो यहाँ पर विनाशकारी सिद्ध होती हैं। इनके कारण मैंग्रोव के जंगलों का ह्रास हो रहा है, कमी आ रही है उसमें, जो गंभीर पर्यावरणीय संकट का प्रभाव बन जाती है या कारण बन जाती है। अब जो गतिविधियां हैं वो असल में क्या है? तो कृषि के लिए मैंग्रोव के वनों का कटाव हो रहा है। जो स्थानीय लोग हैं उन्हें खेती योग्य जमीन चाहिए होती है और वो इस क्षेत्र के जो मैंग्रोव जंगल हैं उन्हें काट कर खेती के लायक जमीन बनाते हैं, जमीन साफ कर लेते हैं, वहाँ पर खेती करते हैं और बहुत खुश होते हैं कि बहुत पैदावार हो रही है। लेकिन असल में उन्हें ये नहीं पता होता कि उन्होंने कितना बड़ा नुकसान कर दिया है, पर्यावरण से कितनी चीज़ें उन्होंने छीन ली हैं और कितने जीवों से उनका आवास छीन लिया है, इसका उन्हें जरा भी एहसास नहीं होता। तो ये बातें हैं। और इसके अलावा जो मैंग्रोव के वनों का कटाव है, इसके अलावा उनके विनाश का दूसरा कारण है तेल का रिसाव।
जो ऑयल स्पिल की घटना होती है, तेल का रिसाव जहाज़ों से या अलग अलग उपकरणों से होता है, वह जलीय जीवों के लिए जैसे घातक होता है, वैसे ही मैंग्रोव के वृक्षों के लिए भी घातक होता है। ये जो पेड़ है, ये सांस नहीं ले पाते और दम घुटने से इनकी मृत्यु हो जाती है। जैसे आपको, आपका जो सिर है उसको अगर पकड़कर किसी तेल के ड्रम में डाल दिया जाए तो आप सांस ले पाएंगे? तेल छोड़िए, पानी के ही ड्रम में अगर आपका सिर जो है उसको ऐसे डुबो दिया जाए। आपने फिल्मों में मर्डर करने के अलग अलग तरीके देखे होंगे, तो उसमें एक ये भी तरीका होता है, मतलब पानी में डुबोकर मारने वाला। तो ऐसी कंडीशन में क्या होता है, दम घुटने लगता है और आदमी सांस नहीं ले पाता। सांस लेने के लिए जब अंदर खींचता है तो हवा की जगह पानी भर जाता है फेफड़ों में और उसके बाद मौत हो जाती है। तो वही चीज़ यहाँ भी है, मैंग्रोव के पौधे सांस लेने के लिए जब उसे अंदर खींचते हैं तो जल और जो घुलित ऑक्सीजन है उसकी बजाय वहाँ पर तेल उनके अंदर पहुँच जाता है और ये तेल उनकी जो प्रणालियाँ हैं उनको बाधित कर देता है और अंततः उनकी मृत्यु हो जाती है। तो ये इनके विनाश का एक बड़ा कारण है। इसके अलावा खनन की जो गतिविधियाँ हैं, खदान बनाने का जो जुनून लोगों के ऊपर सवार हो गया है, तरह तरह के खनिजों को बाहर निकालने का, उसके चक्कर में भी इनका कटाव हो रहा है। और खनन वाली जो गतिविधियां हैं वो संपूर्ण वनस्पति की प्रजातियों के लिए घातक हैं। मनुष्य जो जमीन में दबे हुए खनिज हैं उन्हें बाहर निकालकर अपने लिए इस्तेमाल करना चाहता है, लेकिन ऊपर जो जंगली क्षेत्र है उसकी जरा भी परवाह नहीं करता और यहाँ पर विनाश होता है। उद्योग की जो गतिविधियां हैं वो निश्चित रूप से विनाशकारी हैं, इसमें कोई शक नहीं है। और जो एक्वाकल्चर होता है, यानी जो जलीय कृषि होती है, उससे भी इनका विनाश हो रहा है। इसके अलावा उर्वरक और कीटनाशक जैसी जो चीज़ें हैं वो तो आग में घी का काम करती हैं, इसमें कोई शक ही नहीं है। तो इस प्रकार से मैंग्रोव के नष्ट होने के लिए कई कारण यहाँ पर जिम्मेदार हैं और ये सारे कारण हमारे द्वारा ही बनाए गए हैं, मतलब मनुष्य द्वारा ही निर्मित हैं। तो इनका समाधान भी मनुष्य ही कर सकता है। मनुष्य चाहे तो इन पर कुछ हद तक नियंत्रण कर सकता है, एकदम से रोक तो नहीं पाएगा। किसी भी क्रियाकलाप को एकदम से रोक देना संभव नहीं है। जैसे आप प्रदूषण की बात करते हैं, वायु प्रदूषण और जितने भी प्रकार के प्रदूषण हैं उस पर अगले अध्याय में चर्चा भी होगी। तो वहाँ पर हम ये कहते हैं कि गाड़ी मोटरों का जो धुआं है वो वायु प्रदूषण के लिए जिम्मेदार है, या फैक्ट्रियों से निकलने वाले जो जहरीले पदार्थ हैं वो वायु प्रदूषण के लिए उत्तरदायी है। इस तरह की चीज़ें हम कहते हैं। लेकिन क्या हम फैक्ट्रियों को एकदम से बंद कर सकते हैं, या जो गाड़ी मोटर हैं, मतलब यातायात के साधन हैं, उन्हें हम एकदम संपूर्ण रूप से रोक सकते हैं? ये संभव नहीं है। आपने देखा कि दिल्ली सरकार ने ऑड इवन वाला फार्मूला चलाया था कि ऑड जो नंबर प्लेट वाली गाड़ियां हैं वो एक समय के लिए निकलेंगी, मतलब कुछ समय के लिए उनका निर्धारण था, और उसके बाद जो इवन वाली गाड़ियां हैं उनका यातायात होगा। तो यह उनकी मात्रा को सीमित करने का प्रयास था। एकदम से आप चाहें कि गाड़ियों को बंद कर दिया जाए तो ये संभव नहीं है, ज़िंदगी चल नहीं पाएगी। जैसे आप लॉकडाउन में देख रहे हैं कि जो फैक्ट्रियां हैं उनका उत्पादन ठप पड़ गया है, हालांकि अब उसमें ढील दी जा रही है, और हो सकता है जब आप ये वीडियो देख रहे हो तो और ज़्यादा ढील दी गई हो। ये कोरोना की स्थिति पर डिपेंड करेगा। तो कहने का मतलब ये है कि जो मानवीय क्रियाकलाप है उनको रोका नहीं जा सकता।
विनाशकारी वो भले ही हों, क्योंकि जीवित तो हमें भी रहना है, लेकिन हाँ, उन्हें इस हिसाब से ढाला जा सकता है कि कम से कम विनाश हो। और धारणीय विकास के बारे में जब हम पढ़ेंगे, सस्टेनेबल डेवलपमेंट के बारे में, तो वहाँ हम इन्हीं चीज़ों को सीखेंगे कि प्रकृति के साथ रहकर हम किस प्रकार से विकास कर सकते हैं। प्रकृति के विपरीत जाकर हमने अब तक विकास के मार्ग को चुना है और वो विकास का मार्ग हमें विनाश की ओर ले जा रहा है। ये बात हम अच्छी तरह महसूस कर सकते हैं, ये बात हमें महसूस हो भी रही है। जलवायु में तेजी से बदलाव आ रहा है और बहुत सी चीज़ें तेजी से बदल रही हैं जो कि नहीं बदलनी चाहिए। तो इसलिए धारणीय विकास यहाँ पर एकमात्र समाधान है और मैंग्रोव के क्षेत्र में भी ऐसे ही किसी धारणीय विकास की ज़रूरत है। और ये तब तक नहीं हो पाएगा जब तक कि जो स्थानीय समुदाय है वो इसके प्रति सचेत न हो। तो ये कुछ चीज़ें हैं। मैंग्रोव की भूमिका को हमने देख लिया, लेकिन अभी अपने देश में जो मैंग्रोव के जंगल हैं उन्हें जरा देखना बाकी है। तो आइए नक्शे के माध्यम से उन्हें देखते हैं कि वे कहाँ-कहाँ स्थित हैं। भारत के मैंग्रोव वन, भारत में जो मैंग्रोव वन है वो किस प्रकार के हैं और कहाँ-कहाँ हैं, यहाँ हम नक्शे में देखेंगे। तो जो उत्तरी क्षेत्र है भारत का, मतलब ऊपर वाला क्षेत्र जहाँ पर हिमालयी जलवायु है या मैदानी इलाके हैं, मतलब समुद्र की अवस्थिति नहीं है, तो उस इलाके को यहाँ देखना व्यर्थ है क्योंकि वहाँ मैंग्रोव नहीं पाए जाएंगे। मतलब ये वाला जो क्षेत्र है यहाँ तक का, ऊपर का पूरा, यहाँ पर मैंग्रोव की अवस्थिति नहीं हो सकती। इसलिए नहीं हो सकती क्योंकि यहाँ समुद्र कहीं भी नहीं है, आप देख रहे हैं, और जलवायु भी मैंग्रोव के अनुकूल नहीं है। तो मैंग्रोव कहाँ पाए जाएंगे? जहाँ से समुद्र यानी हिंद महासागर हमारे देश को छूना प्रारंभ करता है, स्पर्श करना शुरू करता है, वहां से शुरुआत होती है मैंग्रोव की। तो आइए नीचे चलते हैं, यानी दक्षिण भारत की सैर पर चलते हैं। जो नीचे का क्षेत्र है, प्रायद्वीपीय भारत का क्षेत्र है, वहां पर इनकी अवस्थिति है और शुरुआत होती है सुंदरवन के डेल्टाई क्षेत्र से। ये जो सुंदरवन का डेल्टा है, यहाँ पर आप देख रहे हैं ये, तो ये विश्व का सबसे विशालतम मैंग्रोव क्षेत्र है और रॉयल बंगाल टाइगर का घर भी है। यहाँ पर सुंदरी के वृक्ष पाए जाते हैं और मैंग्रोव वनस्पतियों की बहुतायत है। इसके बाद दूसरे नंबर पर आप भितरकनिका के मैंग्रोव क्षेत्र को देख रहे हैं, ये वाला। महानदी का यहाँ मुहाना है, यहाँ से महानदी ये बंगाल की खाड़ी में जाकर समाहित हो जाती है। कोरिंगा क्षेत्र है जो लाल डॉट, लाल कलर कलर के डॉट आपको दिख रहे हैं, मतलब लाल रंग से ऐसे बिंदु बनाए गए हैं, वही यहाँ पे क्षेत्रों के रूप में दर्शाए गए हैं। वहां पर मैंग्रोव क्षेत्रों की अवस्थिति है। तो हमने सुंदरवन को देखा यहाँ पर, ये देखिए। इसके बाद भितरकनिका है, महानदी का मुहाना है, ये क्षेत्र मैंग्रोव वनस्पतियों से घिरे रहते हैं। इसके बाद यहाँ देखिए ये कोरिंगा वाला क्षेत्र है, यहाँ भी मैंग्रोव के जंगल पाए जाते हैं। कृष्णा नदी का मुहाना है, यहाँ भी पाए जाते हैं। पिछवरम और मुथुपेट का जो क्षेत्र है वहाँ भी मैंग्रोव वनस्पतियों की बहुतायत है। ये पूर्वी घाट की तरफ लगने वाले यानी बंगाल की खाड़ी से सटे हुए जो मैंग्रोव वनस्पति के क्षेत्र थे उन्हें हमने देखा। अब चलते हैं पश्चिमी इलाके में, मतलब पश्चिमी छोर की ओर चलते हैं। हमारा जो प्रायद्वीपीय भारत है वो दो घाटों में बटा हुआ है, मतलब जो इसका पश्चिमी तटवर्ती इलाका है उसे पश्चिमी घाट कहते हैं, या ऐसे कह सकते हैं कि जो पश्चिमी ढलान है उसकी बात की जा रही है। तो जो पश्चिमी ढाल है वो पश्चिमी घाट है और जो पूर्वी ढाल है वो पूर्वी घाट के रूप में देखे जाते हैं। पूर्वी घाट का ढाल धीमा है और पश्चिमी घाट का ढाल खड़ा है, तीखा ढाल है। अब यहाँ पर आप देखेंगे तो रत्नागिरी है, यहाँ पर मैंग्रोव वनस्पतियों की जो अवस्थिति है, रत्नागिरी है, गोवा है, कुंडापुर है, इसके अलावा वेम्बानद है। ये जो क्षेत्र है ये मैंग्रोव वनस्पतियों से समृद्ध इलाकों के रूप में देखे जाते हैं। इनको हमने देखा। ये थी मैंग्रोव वनस्पतियों की अवस्थिति जो कि भारत के नीचे वाले इलाके में, मतलब दक्षिणी क्षेत्र में पूर्वी और पश्चिमी घाट के संदर्भ में हम देख चुके हैं। उत्तरी क्षेत्र को हमने पूरा छोड़ दिया, इसलिए छोड़ दिया क्योंकि यहाँ पर चूंकि समुद्र की अवस्थिति नहीं है और इसलिए मैंग्रोव का यहाँ पाया जाना बहुत मुश्किल है और असंभव जैसी चीज़ है। इसलिए शुरुआत कहाँ से होती है? जहाँ से समुद्र हमारे देश को स्पर्श करना शुरू करता है। आगे बढ़ते हैं और अब बात करते हैं प्रवाल भित्तियों की। प्रवाल भित्तियों की चर्चा यहाँ करना आवश्यक है क्योंकि यह भी एक सघन पारितंत्र का निर्माण करती है। कोरल रीफ्स जिन्हें हम कहते हैं, यह वास्तव में क्या है? प्रवाल यानी कोरल, कोरल इसे इंग्लिश में कहते हैं और प्रवाल इसका हिंदी भाषा का शब्द है। इसका मतलब है एक जीवित जीव से, यह एक जिंदा जानवर होता है, मतलब एक प्रकार का जंतु है। और यह किस प्रकार का जंतु है इसके बारे में हम देखेंगे। और जूजेंथले नाम का जो एक कोशिकीय शैवाल होता है, शैवाल का मतलब क्या? एल्गी। इसका नाम क्या है? जूजेंथले। उसके साथ इसकी सहजीविता होती है, यह साथ में उसके सहजीवी भूमिका निभाता है। सहजीविता और सहोपकारिता के बारे में हमने पीछे देखा है। तो यहाँ पर दोनों के बीच का जो संबंध होता है वो सहजीवी होता है, अर्थात प्रवाल और जूजेंथले शैवाल दोनों के बीच में यहाँ सहजीविता की भूमिका होती है। अब ये जो प्रवाल होते हैं, सहजीविता का मतलब क्या होता है कि प्रत्येक जीव एक दूसरे को कुछ देता है, मतलब लेन देन दोनों का होता है, आपस में सहयोग की भावना होती है। कहने का मतलब यह है कि प्रवाल से जो शैवाल है उसको भी कुछ प्राप्त होगा और शैवाल से प्रवाल को भी प्राप्त होगा, दोनों ही यहाँ फायदे में रहते हैं। सहजीविता में दोनों ही पक्षों को फायदा होता है, ये बात हम देख चुके हैं। और स्पर्धा इसके विपरीत होती है, वहां पर दोनों ही जीवों को नुकसान पहुंचता है। तो यहाँ स्पर्धा नहीं होती, यहाँ पर सहजीविता होती है। और प्रवाल बहुत गहरे जलीय भागों में नहीं पाए जाते, ये इनकी विशेषता है। ये उथले जल में पाए जाते हैं, ये इनकी खासियत है, जहां पर पानी कम गहरा होता है। और गर्म और समुद्री जो स्वच्छ जल होता है, साफ पानी का होना आवश्यक है। साफ पानी क्यों आवश्यक है ये भी बताया जाएगा। यहाँ पर पानी का गर्म और स्वच्छ होना आवश्यक है, लेकिन बहुत ज़्यादा गर्म नहीं, एक औसत तापमान वाला जल का यहाँ जो उपस्थिति है वो आवश्यक मानी जाती है। इसके अलावा ठंडा और बहुत ज़्यादा जो लवण युक्त जल होता है वो प्रवाल के लिए उपयुक्त नहीं होता, प्रवाल के लिए प्रतिकूल माना जाता है, ये बात है।
अब जो शैवाल है, जिन जूजेंथले शैवाल की यहाँ बात हुई है, वह इस प्रवाल के ऊपर घर बनाकर रहता है, प्रवाल के ऊपर अपना ठिकाना बनाकर रहता है। इस प्रकार से शैवाल को प्रवाल के ऊपर घर मिल जाता है, रहने के लिए मकान मिल जाता है। और ऊपर ये क्यों रहता है? ताकि ये प्रकाश संश्लेषण की जो क्रिया है उसे आराम से कर सके। शैवाल को प्रकाश संश्लेषण करना आवश्यक होता है, तभी वो जी पाएगा। तो इसके लिए उसे एक जगह टिक कर रहना आवश्यक है। अगर समुद्र में वो जल के ऊपर तैरता रहा तो उसकी जो स्थिति है वो नियंत्रित नहीं रहेगी, और इसलिए ये इन प्रवालों के ऊपर अपना डेरा डाल लेता है और यहीं से अपनी प्रकाश संश्लेषण की क्रिया को करता है, अपना भोजन बनाता है। इसे सौर प्रकाश की प्राप्ति होती रहती है। अब जो शैवाल है वह प्रवाल को प्रकाश संश्लेषण की क्रिया द्वारा न केवल ऑक्सीजन और कार्बनिक पदार्थ प्रदान करते हैं। जैसे आप किसी मकान में अगर किराएदार के तौर पर रह रहे हैं तो आप मकान मालिक को कुछ न कुछ किराया देंगे, रेंट देंगे। तो उसी प्रकार से ये जो शैवाल है ये प्रवाल के ऊपर अपना घर बनाकर रहता है या इसके यहाँ किराए पर रहता है, तो यह बदले में प्रवाल को कुछ देगा, तो वो देता क्या है? किराया जो इसका है वो क्या है? ऑक्सीजन है, कार्बनिक पदार्थ है और रंग है। तीन चीजें ये किराए में देता है। मतलब शैवाल किराए में प्रवाल को पहली चीज तो ऑक्सीजन देता है, दूसरा कार्बनिक पदार्थ देता है जिससे कि उसे पोषण प्राप्त हो, और उसके अलावा एक रंग भी देता है, आकर्षक रंग प्रदान करता है जिससे कि प्रवाल रंगीन दिखाई देते हैं। क्योंकि प्रवाल का अपना कोई रंग नहीं होता, प्रवाल अपने व्यवहारिक तौर पर सफेद रंग के होते हैं, इनका जो प्रायः कलर है वो सफेद होता है, लेकिन यहाँ पर जो ये रंग है ये शैवाल के द्वारा इन्हें प्रदान किया जाता है और ये बड़े खूबसूरत हो जाते हैं, देखने में बड़े आकर्षक दिखाई देते हैं। तो इन्हें अच्छा रंग रूप प्रदान करता है, भोजन देता है बदले में, ये अच्छी बात है। इसीलिए तो सहजीवी संबंध होता है। और बदले में प्रवाल इसे क्या देते हैं? रहने के लिए आश्रय। तो दोनों का यहाँ फायदा होता है। अब देखिए, जो कार्बनिक पदार्थों का संश्लेषण और कार्बनिक पदार्थों के संश्लेषण के अलावा कैल्शियम कार्बोनेट में इसका जो संश्लेषण किया जाता है, जितने भी कार्बनिक पदार्थ होते हैं उनका संश्लेषण कैसे होगा? कैल्शियम कार्बोनेट में होगा। और इस प्रकार से प्रवाल अपने कंकाल का निर्माण करते हैं, मतलब अपना स्केलेटन बनाते हैं। जितने भी कार्बनिक पदार्थ उसे शैवाल के द्वारा प्राप्त होते हैं उससे प्रवाल क्या करते हैं? उससे प्रवाल कैल्शियम कार्बोनेट में उसका संश्लेषण करके अपने कंकाल को बनाने का काम करते हैं, मतलब अपना अस्थि पंजर निर्मित करते हैं। बदले में प्रवाल शैवाल को सुरक्षित आवास देते हैं और वो भी पदार्थ देते हैं जो कि प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में इसके लिए आवश्यक होते हैं, मतलब प्रकाश संश्लेषण में इसका सहयोग भी करते हैं, सिर्फ आश्रय ही नहीं देते। तो दोनों में अच्छी खासी मित्रता होती है। और जिस दिन ये शैवाल प्रवाल के ऊपर से नष्ट होना प्रारंभ हो जाता है उस दिन प्रवाल विरंजन की घटना शुरू हो जाती है, जिसके बारे में हम आगे इसी में देखेंगे। ये जो प्रवाल होते हैं यह मुलायम और कठोर दोनों तरह के हो सकते हैं। आमतौर पर यह धारणा होती है कि प्रवाल काफी सॉफ्ट होते हैं, मुलायम होते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है, ये सॉफ्ट भी हो सकते हैं और हार्ड भी हो सकते हैं।
और जो केवल कठोर प्रवाल होते हैं उन्हीं की मतलब वही प्रवाल भित्ति का निर्माण करने में सक्षम भी होते हैं। जिनके अंदर कठोरता पाई जाती है वही यहाँ पर कोरल रीफ का निर्माण करते हैं। जिन प्रवाल भित्तियों की चर्चा आप सुनते हैं तो उसमें जो उपयुक्त प्रवाल होते हैं वो कठोर होते हैं, मुलायम नहीं होते। और जो अधिकतर प्रवाल भित्तियां होती हैं वह पाई कहाँ जाती हैं? तो ये सक्रिय महाद्वीपीय मग्न तटों पर पाई जाती हैं। जहां पर महाद्वीपीय मग्न तट होते हैं, मतलब जमीन पानी के अंदर कुछ मात्रा में डूबी हुई होती है और सकरा तट होता है, चौड़ा तट नहीं होता, सकरा तट होता है, वहां पर इनका निर्माण होता है। और ऐसे क्षेत्रों में जिनका सागरवर्ती भाग तीव्र ढाल युक्त होता है, जबकि जो तटवर्ती भाग है वो मंद ढाल वाला क्षेत्र होता है। मतलब जो समुद्र की ओर ढाल है वो काफी तीव्र होना चाहिए और तटों की ओर जो ढाल है वो मंद होना चाहिए। ढलान समुद्र की ओर होनी चाहिए और तीखी होनी चाहिए, क्योंकि तटों के सहारे प्रवालों की पहले लंबाई में और फिर चौड़ाई में वृद्धि होती है। पहले ये लंबाई में अपनी वृद्धि करते हैं और उसके बाद चौड़े होते हैं, मतलब अपनी तादाद को बढ़ाने लगते हैं, अपना एक पूरा ग्रुप बनाने लगते हैं, अपनी कॉलोनी बनाने लगते हैं। और प्रवाल की जैव विविधता और पारिस्थितिकी की अगर हम बात करें तो उत्पादकता इसकी बहुत ज़्यादा होती है। जलीय पारितंत्र में ये बहुत ज़्यादा उत्पादक होते हैं, ठीक वैसे ही जैसे हमने पीछे जो एस्चुरी का पारितंत्र था और जो मैंग्रोव के जंगल थे उनके बारे में देखा, ठीक वैसे ही इनकी उत्पादकता जो है वो भी बहुत ज़्यादा होती है। और यही कारण है कि इन्हें समुद्र का वर्षावन कहा जाता है, इन्हें समुद्र के वर्षावन के तौर पर देखते हैं। अब देखिए भारत में जो प्रवाल भित्तियां हैं वो चार ही क्षेत्रों में पाई जाती हैं। अपने देश में सिर्फ चार हिस्सों में प्रवाल भित्तियां मिलती हैं और कहाँ कहाँ मिलती हैं उनको भी हम देखेंगे। वे क्षेत्र अपनी जो प्रजातीय विविधता है उसके अनुसार अवरोही क्रम में यहाँ पर रखे गए हैं। तो पहला जो क्षेत्र है वो है हमारा अंडमान निकोबार का द्वीप समूह वाला क्षेत्र, वहां पर प्रवाल भित्तियां पाई जाती हैं। लक्षद्वीप में पाई ही जाती है, मतलब लक्षद्वीप का जो तटवर्ती क्षेत्र है वहां पर प्रवाल भित्तियां पाई जाती हैं। मन्नार की खाड़ी में मिलती हैं और कच्छ की खाड़ी में मिलती हैं। इसमें जो सबसे ज्यादा उत्पादकता है, मतलब प्रजातीय विविधता है, वो अंडमान निकोबार द्वीप समूह में पाई जाती है। मतलब इन प्रवाल भित्तियों में सबसे ज्यादा उत्पादक प्रवाल भित्तियां कौन सी हैं? जो अंडमान निकोबार द्वीप समूह की हैं, वहां पर जैव विविधता का प्रतिशत सर्वाधिक है। इसकी तुलना में लक्षद्वीप की थोड़ी कम है, इससे भी कम मन्नार की खाड़ी वाली है और सबसे कम उत्पादकता और जैव विविधता वाली जो प्रवाल भित्तियां हैं वो कच्छ की खाड़ी में मिलती हैं। यही चार क्षेत्र हैं जहां पर कोरल रीफ्स यानी प्रवाल भित्तियां पाई जाती हैं और प्रवालों की उपस्थिति है। और पूरी दुनिया में प्रवालों का जो विरंजन है और प्रवालों के विनाश की जो घटना है वो चिंता का विषय है। अभी सेशेल्स जो कि अफ्रीका का एक हिस्सा है, एक देश है, वहाँ पर जो वहाँ की सरकारें हैं, मतलब वहाँ की जो सत्ताधारी सरकार है, उसने बजट का एक बड़ा हिस्सा प्रवाल भित्तियों के नाम कर दिया, क्योंकि सेशेल्स की जो प्रवाल भित्तियां थी अच्छी खासी समृद्ध थी, उनका करीब अंठानवे प्रतिशत हिस्सा जो था वो मर गया, मृत हो गया। और ऐसे मृत प्रवालों का समुद्र में दिखाई देना या सबके सामने आना ये चिंता का विषय था, ये जलवायु के लिए ठीक नहीं माना जा सकता। तो इसलिए वहाँ की सरकार इन्हें पुनर्जीवित करने का प्रयास कर रही है। इसके लिए कई कार्यक्रम चलाए जा रहे हैं। वैसी ही जागरूकता की जो आवश्यकता है वो हमारे देश में भी है, लेकिन अभी वैसी जागरूकता यहाँ आई नहीं है।
तो इसी के बारे में हम देखेंगे। प्रवाल भित्तियों की हमने काफ़ी चर्चा कर ली, यहाँ लिखित रूप में इसे देखना बाकी है। और प्रवाल भित्तियों पर यह जो लिखित चर्चा है, यह अगले वीडियो लेक्चर में होगी। यहाँ पर हम लिखित रूप में इन प्रवाल भित्तियों को विस्तार से देखेंगे और उसके बाद हम ये देखेंगे कि प्रवाल विरंजन की जो घटना होती है, मतलब कोरल ब्लीचिंग का जो प्रोसेस होता है वो क्या होता है और ये क्यों होता है और इसे रोकने के लिए हम कर क्या सकते हैं, ये सब कुछ हम जानने का प्रयास करेंगे। लेकिन इस वीडियो में इतना ही और तब तक के लिए नमस्कार।